नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। UPP Constable 60,000 भर्ती का दरवाजा एकदम खुल चुका है और इसका एग्जाम कंफर्म है कि 11 तारीख तक हो जाएगा। अगर 11 में दूसरा कोई एग्जाम पड़ा है तो ये मत सोचिए कि अभी लेट होगा। लेट भी होगा तो क्या हुआ, आपको तैयारी कर देना है शुरू, और 11 से ज़्यादा दिन थोड़ी लेट होगा, 11 होगा तो बहुत होगा, 12 तारीख को करा लिया जाएगा या एक हफ्ते बाद करा लिया जाएगा। तो जो बच्चे कांस्टेबल बनना चाहते हैं, वर्दी पहनना चाहते हैं, तो Pariksha Plus टीम पूरा फ्री बैच, निःशुल्क बैच चला रही है। आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लें प्ले स्टोर से, और जो बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी सोमवार से मतलब मंडे से 25 तारीख से निःशुल्क class आपकी 8 बजे से लेकर रात्रि 8 बजे तक class स्टार्ट हो जाएंगी। तो सभी लोग वहां से class अटेंड कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह कि जैसे ही फॉर्म आएगा तो क्या-क्या जरूरी दस्तावेज चाहिए आपको, क्या DOCUMENT चाहिए जो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। कई बार क्या होता है कि बच्चे फॉर्म फिल कर देते हैं और लास्ट में जब आपका डीवी होता है तो कहते हो सर मैंने ये लगा दिया था, सर मैंने वो लगा दिया था, क्या ये चलेगा? तो वो आपके मन में संशय ना रहे, तो पहले से आप तैयार हो जाइए। जो चीजें ना हो वो अभी समय है, बनवा लीजिए, क्योंकि फॉर्म आएगा मात्र 15 दिन का समय देगा। और कोई भी DOCUMENT अगर आपको बनवाना है तो उसमें भी मान लो 15 दिन तो लग ही जाएगा, एक डेढ़ हफ्ता लग जाता है बनने में, तो वो चीजें आप जरूर बनवा लें। जैसे अगर हम बात करें कि सबसे पहले कि फॉर्म भरने के लिए क्या-क्या DOCUMENT चाहिए, तो सबसे पहले तो आपको फोटो चाहिए, ठीक है। आपकी जो फोटो होनी चाहिए वो 6 महीना पुरानी होनी चाहिए। फोटो आपकी 6 महीना पुरानी होना चाहिए, 6 मंथ की ओल्ड होनी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। उससे आप बनवा ले। 70% आपका जो होना चाहिए ना, फेस वाला हिस्सा होना चाहिए यहां से, ठीक है। और कलर्ड फोटोग्राफ होना चाहिए। अब कलर्ड में जो पीछे का बैकग्राउंड है, अगर मैं बात करूं बैकग्राउंड की, तो उसका जो बैकग्राउंड है वो व्हाइट या ग्रे रखना है आपको। बाकी आप फोटो में अपना शर्ट और अच्छा ग्रे कर लग जा सकते हो। चश्मा पहनने वाले ध्यान दीजिएगा कि चश्मे के साथ फोटो मत खिंचवाइएगा, बिना चश्मे का फोटो खिंचवाइएगा। जनरली आप शौकीन है तो ऐसा नहीं चश्मा पहन के फोटो लगा दिए फॉर्म में, क्योंकि आंखें क्लियर नहीं आएंगी, दोनों कान आपके क्लियर होने चाहिए फोटो में। ये सब चीजों को बहुत बेहतरीन तरीके से आपको ध्यान देना है और फोटो एकदम क्लियर होना चाहिए आपका, ये बात ध्यान आ गया। अब इसके बाद आता है कुछ सर्टिफिकेट, जैसे आपके Caste सर्टिफिकेट होते हैं, जनरल के लिए तो नहीं मायने रखता है, लेकिन ओबीसी, एससी और एसटी और साथ ही साथ अगर हम EWS की बात करें तो अगर हम बात करें यहाँ पर कि ओबीसी का सर्टिफिकेट कौन सा चलेगा, तो कहेंगे सर मेरे पास सेंट्रल वाला है, क्या चल जाएगा? भाई देखो एकदम रिस्क लेने का समय नहीं है, सेंट्रल वाला है तो आप स्टेट वाला बनवा लो, नहीं है तो स्टेट वाला बनवा लो, स्टेट वाला ही चलेगा। इसका प्रारूप मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसे बनता है, वैसे तहसील में जाओगे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो स्टेट वाला आप ओबीसी के हो, ठीक है, एससी के हो, एसटी के हो, आप सभी अपना Caste सर्टिफिकेट रिसेंट का बनाओ। रिसेंट का मतलब अगर मैं बात करूं कि अगर आपका Caste सर्टिफिकेट, कुछ बच्चे अभी नए नए फॉर्म भरेंगे तो उनको पता नहीं है कि क्या चाहिए, तो रिसेंट का मतलब अगर अप्रैल, कब का, अप्रैल 2023 के बाद का, 2023 के बाद का आपका सर्टिफिकेट है तो चलेगा, तो आपका चलेगा, अप्रैल 2023 के बाद का है तो। जिसका नहीं है, पुराना यूज कर रहे हो, तो मेरी बात मानो, देखो होता है कि दो साल तीन साल आप लोग पूछते रहते हो हर जगह प्लेटफॉर्म पे, आप क्यों संशय ले रहे हो? आप सीधे आप देखो अगर अप्रैल का 2023 का है तो मेरे हिसाब से सब वो चलता है, लेकिन उसके पिछले वाले में आप रिस्क मत लो, ठीक है, उसके रिस्क मत लो, ये ध्यान रखिएगा। तो नया सभी लोग बनवा लो जिनका Caste सर्टिफिकेट पुराना हो चुका है, मात्र टेन डेज लगते हैं और आपके बन जाते हैं, तो इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा Caste सर्टिफिकेट में। अब आते हैं हम EWS वाला, जो आपको अगर कोटा लेना है EWS का, तो इसका तो एकदम नया होना चाहिए, इसके में तो कोई संशय ही नहीं है, आपके करेंट फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए, ठीक है, करेंट फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए। जैसे अगर मैं बात करूं वही अप्रैल 2023 के बाद का अगर है तो आपका ये चलेगा, चलेगा, ठीक है, दौड़ेगा भी, ये ध्यान रखिएगा। तो ये चीज अगर आपने अप्रैल 2023 के बाद बनवाया है तो ये चीज चलेगी आपकी EWS सर्टिफिकेट में। हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा कि जब आप डीवी में जाते हो तो आपसे Income Certificate भी मांग लेता है, क्योंकि वो सर्टिफिकेट इसलिए मांगता है जब आप EWS बनवाते हो, EWS जब बनवाओगे तो ये Income Certificate जमा करना पड़ता है शायद, ठीक है, आप जाइएगा तहसील, तहसील में पूछिएगा, वो आपको बताएंगे। तो अगर ये सब नहीं बनवाए हो, Income Certificate नहीं बनवाए हो, EWS, यही सब काम करने में आपके 10 से 12 दिन लग जाएंगे। तो Income Certificate का प्रारूप इस समय बदल गया है, पहले आपके नाम से बनता था, आपके पिताजी का नाम होता था, अब Income Certificate में आप जब जाओगे, नया जो चल रहा है, पुराना जितने लोग भी Income Certificate रखे हो वो इनवैलिड हो जाएगा, वो अब इनवैलिड है पुराना Income Certificate. नया जो प्रारूप आया है, तहसील में पूछिएगा, आपके पिताजी के नाम से बन रहा है, आपका नाम उसमें नहीं रहेगा आप, ठीक है। वही Income Certificate आप जब दोगे तो आपका EWS बनेगा, क्योंकि Income Certificate से ही आपका EWS बनता है, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। तो EWS का अगर आपको लाभ उठाना है तो आप सर्टिफिकेट जरूर बनवा लीजिए, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आपका सर्टिफिकेट से रिलेटेड चीजें हो गई। अब मैं कुछ आपको प्रारूप दिखा दे रहा हूं कि जो ओबीसी, एससी, एसटी और विकलांग सर्टिफिकेट वाले, देखो आपके जो PH कैंडिडेट हैं वो अपना रिन्यू करा लीजिएगा, जो PH कैंडिडेट बंदे हैं वो अपना रिन्यू करा लीजिएगा। देखिए यहां पर आपको ये दिख रहा है अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जाति प्रमाण पत्र है, ये आपको ये क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा ब्राइटनेस इसका कम कर देता हूं, हाँ, इसका ब्राइटनेस अगर मैं कम कर देता हूं, फिर आप देखिए इसको, हाँ, ये आप देखिए यहां पर आपको ये प्रमाणित किया जाता है, ऐसे आपका प्रारूप रहेगा और यहां पर हस्ताक्षर रहेंगे जिनका इस प्रारूप पे बना है वो एकदम और रिसेंट का है, इसी ईयर का है, अप्रैल 2023 के बाद का है, तो उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। अब ये अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए होगा, है ना, ये ध्यान रखिएगा। आप ऐसे प्रारूप में बनवा सकते हैं जिनके पास प्रारूप ना हो, आप Pariksha Plus का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहां पर आपको दे दिया जाएगा, आप मैसेज कर दीजिएगा, या जो नीचे नंबर चल रहा है nine four five triple zero six double zero, इन नंबर पे आप कांटेक्ट कर लीजिए जिनको भी जरूरत है इस प्रारूप की, तो ये आप नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए, यहां से आप ले सकते हैं nine four five triple zero six double zero seven और इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पर कांटेक्ट करके ये प्रारूप आप ले सकते हैं, ठीक है। तो EWS उस समय नहीं था, यहां पर ध्यान रखिएगा EWS का प्रारूप आपको तहसील से मिल जाएगा, वो हमेशा बदलता रहता है। और यहां पर आप देख लीजिए किसके लिए है, हाँ ये उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षक नागरिक पुलिस और आरक्षक प्रादेशिक अब वार्ड कांस्टेबुलरी के पद पर सीधी भर्ती हेतु आयु में छूट चाहने वाले, तो वो जो अलग से रहते हैं उनके डिपार्टमेंट वाले आयु में छूट चाहते हैं उनके लिए है, ठीक है। तो ये आपके कहीं ना कहीं सर्टिफिकेट का प्रारूप है, ये आप जरूर सबसे पहले अपना दस्तावेज कंप्लीट कर लें, फोटो खिंचवा के रख लें, सिग्नेचर अच्छे से करके रख लें, उसको पूरा जो इमेज फॉर्मेट में बोला है कि अंदर 50 केबी के अंदर आपका होना चाहिए, ठीक है, वो 70-80 केबी जो भी आपका बोलेगा नोटिफिकेशन में, तो ऑलमोस्ट एक 50 केबी का बनवा लीजिएगा, एक 80 केबी का बनवा लीजिएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, एक 50 के नीचे का, एक 50 के ऊपर का, ठीक है, जैसा मांगेगा यही आपका जनरली मांगता है, तो वो चीजें आपकी पूरी हो जाएंगी। जिन बच्चों को तैयारी करना है तो टीम एकदम निःशुल्क कोर्स चला रही है, आप live dot Pariksha plus dot O R G खोलिएगा या Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा। क्या आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा? Pariksha Plus ऐप, ठीक है, Pariksha प्लस ऐप इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर से, और वहां पे आप जब ऐप इंस्टॉल करके आप अपना रजिस्टर करोगे, वहां माई कोर्स में जाइएगा, माई कोर्स में जाइएगा, वहां पर आपको ये बैच आपके अकाउंट में मिलेगा जुड़ा हुआ, कोई शुल्क नहीं देना है। देखिए यहाँ पे टाइम टेबल लगा दिया गया है, आपको नोटिफिकेशन दे दिया गया है, कोर्स का संचालन कैसे होगा ये सब कुछ यहां पर लगा दिया गया है। ठीक है, मैथ्स की क्लासेस आपकी जो है यहां पर दिखेंगी, ऐसे ही रीजनिंग की क्लास दिखेगी, हिस्ट्री, पॉलिटी, हिंदी, सभी क्लासेस जैसे जैसे चलेंगी टाइम टेबल में देख लीजिएगा। मंडे से, कब से? मंडे से आपकी ये क्लास स्टार्ट हो रही है 25 तारीख से सुबह 8 बजे से। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई इंफॉर्मेशन, कोई दिक्कत, कोई समस्या है आपको तो आप इस वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।